वेलकम बैक अगें क्लास वोर दिन चैल्ड केर इंटरनाशनल स्कूल, आम ये क्लास टीचर आरती वशिष, टुड़े वी आर गूंग तो स्टार्ट और चेप्टर फॉर्दर, अभी हम अपने थर्ड चेप्टर को आगे से पढ़ेंगे, तो हमने यहां तक अपना कम्पीट क हैं, उसको हम आगे पढ़ेंगे, सतलुज बेसन पंजाब और हर्याना है, यह बहुत ज़्यादा उपजाओ है, यहां पे सबसे ज़्यादा अनाज की खेती होती है, अधर प्रॉप्स ताट ग्रो हेर आर राइस, पॉल्स, कॉटन, शुगर केन, ओल सीट, तो और जो यहां रुई की और ओयल सीट, ओयल सीट्स हमारे होते हैं, जैसे की सरसो का दाना, ठीक है, यह ओयल सीट्स है, अमरित्सर, जलंदर, चंडिगर, अंबाला और लुद्याना, यहां की जो फेमस सिटीज है, वो है, अमरित्सर, जलंदर, चंडिगर, अंबाला और लुद्याना, उस इस रेजिन के अंदर उत्तरपरदेश डेली बिहार वेस्ट बंगॉल और मद्यपरदेश का कुछ पार्ट आता है ठीक है राइस वीट शुगर के इन परल्स ऑईल सीड जूट आर्ड़ मेजर क्रॉप आप देसे रिया यहां की जो मेजर कॉप है जो यहां पर उगाई जाती अड़ कोलकाता आर्ड मॉस्ट इंपोर्टन सिटी आफ रिवर बेसिन रिवर बेसिन की मॉस्ट इंपोर्टन सिटी कौण कौण सी है हमारी दिली यागरा वारणजी हरीद्वार मेरत लगनव पतना है राजगीर अन बोध गया आर दा फेमस टूरीज सेंटर अब यहां का टूरिस्स सेंटर है राजगीरोर पोध गया अब आते हम ब्रह्मपुत्र बेसिन की तरफ अरुनाचल परदेश असाम एंड में घाले आर दा स्टेट थू विच रिवर ब्रह्मपुत्र फ्लोज अब जो रिवर ब्रह्मपुत्र है कहां कहां पे फ्लोग करते हैं अरुनाचल टैस्ट फार्मिंग आर्द डॉमिनेंट इन ब्रह्मपुत्र वैली तो यहां पर क्या क्यों गया जाता है चाय की खेती ठीक है ग्रोइंग क्रॉप्स ओन दे लॉंग नेरो ट्रेश कट अलोंग दी स्लोप्स आप दे मांटन अस टैस्ट फॉर्मिंग टैस्ट फॉर्मिंग क्या होता है सीडी नुमा खेती क्योंकि यहां पर पहाड जादा होते हैं तो फिर सीडी नुमा खेती जैसे सीडिया होती है पहाड़ों पर जैसे जीना होता ना जीना कैसे चड़ता है एक उसके बाद उपर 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 चला जाता है आप माल लीज बारिष तो होती है लेकिन बारिष की वज़े से भी जो पानी उपर से नीचे तक भैके आता और सौल के अंदर मोईश्चर मोजूद रहता राइस जूट और और जूट और होती है डिब्रुगर्ड, दिग्बोई, गुवाहर्टी and शिलॉंग are the major cities of this region यहां की जो major cities इस region की वो है दिब्रुगर्ड, दिग्बोई, गुवाहर्टी and शिलॉंग आते हैं अब उसके बाद next topic पे which is our people of northern plains अब northern plains के people लोग कैसे होते हैं most people living in this area are farmers यहां के जादतर लोग किसान होते हैं as the soil is very fertile क्योंकि यहां की soil बहुत ज्यादा उप जाओ है अब basic सी बात है जहां पे जो चीज़ ज्यादा होगी उसी चीज़ की है तो उसी चीज़ से लोग अपना website बना लेते हैं अगर माल लीजिए एक area है नौइडा नौइडा को ले लीजिए नौइडा में खेत नहीं है ज्यादा क्योंकि वहां की मिट्टी ज्यादा फर्टाइल है तो वहां पे companies ज्यादा है ठीक है इसलिए यहां के लोगों का main profession खेती करना ही है because of favorable climate condition irrigation is possible क्योंकि यहां का climate condition है वह favorable है तो इसलिए irrigation यहां पे possible है some people work in sugar, cotton, jute, textile, paper, leather, fertilizer and chemical industries तो क्या है कुछ लोग यहां पे शुगर चीनी बनाने की उसमें काम करते हैं कुछ लोग जूट और cotton, कुछ textile, कुछ textile मतलब paper हो गई इन सब चीजों की factories यहां पे industries available है जहां पे लोग काम करते हैं ठीक है leather की, fertilizer की, चीनी की, jute की, chemical की तो यहां पे इन सब की industries है ठीक है many people are also good in artisan, काफी सारे लोग artisan में और handcrafts, मतलब खुद की जो हाथ की दस्तकारी होते है ठीक है उसमें भी यहां के लोग मशूर हैं तो किस-किस चीजों की यहां पे वो करते हैं लोग clay, मिट्टी के बरतन हो गए, metal की चीज़े हो गए, wood की चीज़े हो गए, handcrafts हो गया, हाथ से बनी होई चीज़े होती न, जैसे की shawl हो गए, कश्मीरी shawl इस टाइप के, इस टाइप के मतलब हाथ की कारीगरी भी लोग में आपने जानते हैं फिक है, उसके बाद हम आते हैं, इन जन्रड, मैं वे डोती कुटा, जन्रल में मतलब daily wear में, जो आदनी है वो धोती कुटा पहनते हैं, vast coat और टर्बन, टर्बन जो पगड़ी होती है, फिक है, उपर से एक जैकेट टाइप की होती है, उसको हम vast coat बोलता है, वोमन वेर शलवार कमीज, और ते शलवार कमीज पहनते हैं, फिर साड़ी और ब्लाउज डिफरेंट स्टाइल के अंदर इन बिग सिटीज बड़े शहर में पीपल अलसो वेर ट्राउजर, स्कुर्ट, सूट, सूट, एटिसी तो यहां के जो बड़े शहर हैं महाँ पे, जो लोग हैं वो ट्राउजर भी पहनते हैं, सूट पहनते हैं और इत्यादी women to wear these along with their western dresses और जो ओरते हैं वो भी, इनको भी पहनते हैं वेयर साथ साथ में western dresses भी पहनते हैं, importance of reason importance पढ़ेंगे हम reason के, it supports largest population यह बहुत जादा पॉपुलेशन में इसका योगदान है यह सपोर्ट करते हैं पॉपुलेशन को बहुत सारी इंडेस्ट्री इसको भी सपोर्ट करते हैं यह बिजली पावर जनेरेशन को सब्सक्राइब और और कई सारी फैक्त्री को भी सपोर्ट करते हैं अलुवेल सॉइल प्रॉट पाइड़ रिवर्स इस शीटेबल फॉर एगरी कल्शर जो यह अलुवेल सॉइल है जैसे बनती है यह agriculture को support करते हैं इसे खेती ज्यादा अच्छी होती है ठीक है the agriculture products are used as raw material for industries जो agriculture के products हैं वो बनाई जाते हैं उनके raw material industries में बनाई जाते हैं ठीक है जैसे कि खाद यह सब बनते हैं इंडस्ट्री में बनती है जो agriculture खेती के लिए जिरूरी होते हैं the flat land helps in laying of roads and railway without any difficulty जो flat lands जहां जो समतल भूमी है वहां पे railway और road बनाने में कोई difficulty नहीं होती है the northern fertile plains of other country is gift of nature जो northern fertile plains है यह हमारे देश के लिए नेचर का एक उपहार है it is our responsibility to prevent population of pre-nennials rivers as they as these rivers make the region very fertile and productive तो यह जो यह हमारा कर्तव्य बनता है कि हम इन river को इन rivers का खयाल रखें यहां पर pollution ना करें क्योंकि यह हमारे हमारे लिए बहुत ही जादा productive है और fertile है उपजाओ है और काफी सारी चीजों को बनाने में में मदद कर दिया तो यहां पर स्टूडिन्स हमारा chapter खत्म होता है next video में हम इस वीडियो के बाद हम अपना exercise करें तिल दन स्टे हों स्टे से शाइब जाएं टिल दन स्टे हों श्टे से शेएं